Hello friends, welcome back to Jobs Humsafar. तो चलिए आज हम लोग अपने इस वीडियो में कवर करेंगे South America के बारे में। इससे पहले हम लोगों ने कवर किया है North America के बारे में, उससे पहले कवर किया हम लोगों ने Europe के बारे में, उससे पहले Asia के बारे में और उससे पहले और भी चीज़ें डिस्कस की है इस World Geography के बारे में। इसका लिंक आपको इस वीडियो में भी मिल जाएगा, तो यदि आप उस वीडियो को देखते हैं तो ज़्यादा बेहतर होगा आपके लिए। चलिए तो बढ़ते हैं हम अब इस साउथ अफ्रीका के बारे में। चलिए तो इस साउथ अफ्रीका में जो आपके देश की संख्या है, देशों की संख्या वह तेरह है, यानी कि थर्टीन देश आपको दिख जाएंगे इस South America में। अब उसका नाम यदि आप जानना चाहें तो बिल्कुल जान सकते हैं। चलिए देखिए, एक आपका हो गया फर्स्ट नंबर पर ब्राज़ील, जो कि सबसे बड़ा देश है। इसको भी आप नोट डाउन कर सकते हैं कि ब्राज़ील इन देशों में से सबसे बड़ा है, तेरह देशों में से South America का। चलिए दूसरा आपका हो गया फ्रेंच गुयाना, तीसरा हो गया सूरीनाम, चौथा आपका हो गया गुयाना, पांचवा वेनेजुएला, छठा कोलंबिया, सातवां इक्वाडोर, आठवां पेरू, नौवां बोलीविया, दसवां पराग्वे, ग्यारहवां चिली, बारहवां आपका अर्जेंटीना और तेरहवां देश जो हो गया वो हो गया उरुग्वे। तो हम लोगों ने अभी तेरह देशों के बारे में देखा, उसको जूम आउट करके भी मैं आप लोगों को दिखाऊंगा। अब इसके बाद हम लोग देखेंगे कि जो सबसे बड़ा देश है वो क्या है। नोट डाउन करने के लिए है कि यदि आपसे पूछे कि South America का सबसे बड़ा देश कौन है, तो आप बताओगे कि ब्राज़ील South America का सबसे बड़ा देश है। चलिए तो इसके बारे में अब हम लोग डिस्कस करते हैं कि आखिर जो ब्राज़ील है, जो आपको दिख रहा होगा यहाँ पे, वो ब्राज़ील किन किन देशों से सीमा बनाता है। तो देखिए आपको दिख रहा होगा कि ये कुछ इतना बड़ा है कि लगभग सभी देशों से सीमा बनाता है सिवाय दो देश के, यानी कि कुल तेरह देश आपका है, ठीक है। उसमें से तो एक ब्राज़ील हुआ, यानी कि घट के आ गया इसके अलावा, यानी ब्राज़ील के अलावा बारह देश। उन बारह देशों में से यह दो देशों के साथ सीमा नहीं बनाता है, ठीक है। तो बच गए कितने, दस देश। यानी यदि आपसे पूछे कि ब्राज़ील South America में कितने देशों से सीमा बनाती है, तो आप वहाँ पे आंसर करोगे दस देश। और वो दस देश कौन-कौन है ये भी हम लोग जानेंगे। तो ये तो ऑलरेडी कवर हो जाएगा इसमें, क्योंकि हम लोगों ने तेरह देशों का नाम यहाँ पे देख लिया है और कौन-कौन सा देश नहीं लगता है यह यदि जान लेते हैं तो इसका आंसर क्लियर कट हो जाएगा। तो चलिए देखते हैं।
चलिए, तो ये हमारा रहा ब्राज़ील, ठीक है। इस ब्राज़ील से कौन-कौन से देश सीमा बना रही है यह हम लोग अभी देखने वाले हैं। चलिए, तो आपका जो पहला देश है जो ब्राज़ील से सीमा बना रही है वो हो जाएगा फ्रेंच गुयाना। यहाँ पे आपको दिख भी रहा होगा फ्रेंच गुयाना। सेकंड नंबर पे जो आपका देश है वह हो जाएगा, ये तो हमारा देश ऑलरेडी है ही, इसी के साथ तो हम लोग देख रहे हैं कौन-कौन सीमा बना रहा है। तो पहला फ्रेंच गुयाना, दूसरा नंबर पे आपका सूरीनाम, तीसरा नंबर पे आपका गुयाना हो जाएगा, चौथा नंबर पे आपका वेनेजुएला हो जाएगा, ठीक है, पांचवा नंबर पे आपका कोलंबिया हो जाएगा। देखिए ये सभी देश है जो इससे सीमा बना रहे हैं, यहाँ पे, यहाँ पे, यहाँ पे, देखते चलिए आप। तो हम लोग पांच देख चुके हैं। छठा नंबर पे आपका पेरू हो गया, ठीक है। यहीं पे एक देश देखिए जो आपका सीमा नहीं बना रहा है, उसके बारे में मैं बता रहा हूँ। तो यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे कि जो इक्वाडोर है, ठीक है, उसका सीमा इस येलो वाले से नहीं लग रहा है, यानी कि ब्राज़ील से नहीं लग रहा है, ठीक है। तो हम लोग कुल छः देश अभी देखे हैं। देखिए सातवां नंबर पे आपका हो जाएगा बोलीविया। तो हम लोग बोलीविया तक सात देश देख चुके हैं, इसके आगे और देखते हैं। चलिए ठीक है, तो बोलीविया तक हम लोग का नंबर सात था। इसके अलावा और कौन-कौन से देश हैं जो इससे सीमा बनाती है, तो बोलीविया के बाद हो गया पराग्वे जो कि आठ नंबर पे, अर्जेंटीना नौ नंबर पे। देखिए अर्जेंटीना सीमा इसलिए बना रहा है क्योंकि इसका जो भाग है वो इसके यहाँ से अंदर की तरफ गया हुआ है और ब्राज़ील से मिला हुआ है। तो यहाँ पे नौ नंबर पे हो गया आपका अर्जेंटीना और दस नंबर पे हो गया उरुग्वे, ठीक है। उरुग्वे आपका दसवां देश है जो सीमा बनाता है ब्राज़ील से। तो कुल हम लोगों ने देखा दस देश ब्राज़ील से सीमा बनाती है और, और कितने देश सीमा नहीं बनाती है, दो देश। तो इस चीज़ को आप फैक्ट को ध्यान में रखेंगे। और वो दो देश जो सीमा नहीं बनाती है वो कौन-कौन से हैं, यहाँ पे यह आपका इम्पोर्टेंट हो जाएगा। देखिए यहाँ पे एक चिली देश है जो ब्राज़ील से सीमा नहीं बनाती है, और उसके अलावा हम लोगों ने ऊपर देखा इक्वाडोर, ठीक है। तो इन दोनों के नाम को आप अपने नोटबुक में लिख लीजिए। पहला देश इक्वाडोर और दूसरा देश चिली जो ब्राज़ील से सीमा नहीं बनाती है। इसके अलावा बाकी सभी देश ब्राज़ील से सीमा बनाते हैं। तो इसको नोट डाउन कीजिए आप और अगले फैक्ट की ओर हम लोग बढ़ते हैं। तो देखिए आगे हम लोग का जो अगला फैक्ट है वो है कि आखिर कौन-कौन सा जो देश है हमारे South America का जो लैंडलॉक कंट्री है, ठीक है। अब लैंडलॉक कंट्री के बारे में जानेंगे। तो लैंडलॉक कंट्री किसको बोलते हैं? जो केवल लैंड से लॉक्ड हो, जैसे स्थल रुद्र हो, स्थल से केवल घिरा हुआ हो, उसमें कोई समुद्र टच ना करे। तो देखिए यहाँ से आप देख पा रहे होंगे, पहला तो एक जो आपका पराग्वे है वो लैंडलॉक दिख रहा होगा, ठीक है। एक और आपको दिख रहा होगा बोलीविया जो है ये लैंडलॉक दिख रहा होगा। और इसके अलावा बाकी जो देश हैं उसका समुद्री सीमा है। देखिए उरुग्वे का भी है, अर्जेंटीना का भी है, चिली का भी है, पेरू का भी है, इक्वाडोर का भी है, कोलंबिया का भी है, और इसके अलावा बाकी सभी देशों का भी यहाँ पे समुद्री सीमा है। लेकिन यहाँ पे आपका बोलीविया और पराग्वे केवल केवल दो ऐसे देश हैं South America के जो लैंडलॉक कंट्री हो जाएंगे। कौन-कौन से? बोलीविया और पराग्वे। तो इसे आप याद रखेंगे। चलिए ठीक है, अब इसके अलावा हम लोग देखेंगे कि आखिर इस South America में जो माउंटेन है उसका वेरिएशन कैसा कैसा है, यानी किस तरफ आपका माउंटेन है। तो देखिए मैं इसको थोड़ा सा छोटा कर लेता हूँ और आप लोगों को बताने का कोशिश करता हूँ कि जिस तरह से थोड़ा सा रिलेट करूंगा, North America में पश्चिमी पश्चिमी भाग में वहाँ पे माउंटेन था, उसी तरह से South America के पश्चिमी भाग में भी पूरा का पूरा माउंटेन है, ठीक है। तो आपका यहाँ माउंटेन यानी कि पर्वत कहाँ पे कहाँ दिखेगा, देखिए यहाँ से ये है जो आपका पश्चिमी सीमा जो है पूरे के पूरे South America का, उस पे पूरा का पूरा पर्वत ही बस है। और उस पर्वत का नाम हो जाएगा आपका, कौन सा पर्वत हो जाएगा? एंडीज पर्वत, ठीक है। तो इसे आप नोट डाउन कीजिए, आपका यहाँ पे कौन सा पर्वत है? एंडीज पर्वत। पूरे के पूरे पश्चिमी भाग पे एंडीज पर्वत विस्तार है। चलिए ठीक है, एक चीज आपको यहाँ दिख रहा होगा, चिली का जो सीमा है, देखिए यहाँ पे कुछ इस तरह से देखिए इसका सीमा है, इस तरह का देश है हमारा चिली, ठीक। तो एक क्वेश्चन पूछा गया था प्रीवियस ईयर में कि आखिर कौन से देश का, ऑप्शन चार दिए हुए थे कि इनमें से कौन से देश का जो लंबाई है नॉर्थ से साउथ तक, ठीक है, नॉर्थ से साउथ तक सबसे अधिक है। तो वहाँ पे चिली आपका करेक्ट आंसर था। तो इस चीज़ को आप ध्यान रखेंगे कि चिली है जो नॉर्थ से साउथ यानी कि उत्तर से दक्षिण छोर को यदि नापे तो सबसे लंबा देश हो जाएगा, ठीक है। इस चीज़ को आप नोट डाउन कर लिए। और चिली में कुछ खास चीज़ आपको दिख रहा होगा, यहाँ पे टूटा फूटा टूटा फूटा हुआ भाग, यानी कि कुछ इस तरह का, यहाँ इस तरह का इसका सीमा है, ठीक है। तो इस चीज़ को बोलते क्या है, तो इस चीज़ को बोलते हैं फियोर्ड, ठीक है। इस चीज़ को भी आप नोट डाउन कर सकते हैं, इसे फियोर्ड बोला जाता है। कटा फटा सीमा रहता है तो उसे फियोर्ड बोलते हैं, कटा फटा क्षेत्र रहता है उसके कारण। चलिए इसके अलावा और भी जो भी प्रमुख बातें हैं इस South America के बारे में उसको हम लोग डिस्कस करते हैं, लेकिन उसके लिए हम लोग अपने पॉलिटिकल map को सामने लाएंगे क्योंकि उसमें कुछ अच्छी तरह से दिखेगा आपको हर एक चीज़। यहाँ पे तो मैं केवल इस देश को समझाने के लिए इस map का प्रयोग किया था आप लोगों के समक्ष। चलिए तो उस map को भी हम लोग देख लेते हैं। चलिए तो अब हम इस map से आगे की चर्चा को जारी रखते हैं। चलिए, जैसा कि हम लोगों ने देखा कि इस South America का सबसे बड़ा जो शहर था वो था Brazil, ठीक है। उसके बारे में और हम लोग चीज़ें डिस्कस करते हैं। चलिए तो देखते हैं Brazil के कुछ प्रमुख शहर के बारे में जो तट पे स्थित हैं, तो उसके बारे में कुछ खास चीज़ें हैं, इसलिए आप लोगों को यहाँ पे बताया जा रहा है। चलिए तो देखिए, वो जो शहर है वो है इस Brazil के दो शहर का नाम आप नोट डाउन कीजिए। एक है रियो डे जेनेरियो और दूसरा हो गया आपका सैंटोस, जो आपको यहाँ दिख रहा होगा। First one is Rio de Janeiro and second one is Santos. पहला रियो डे जेनेरियो, दूसरा सैंटोस। इसके बारे में खास चीज़ें जो भी है मैं आप लोगों को बता देता हूँ। जैसे देखिए, रियो डे जेनेरियो में आपका फैशन शो होता है। फैशन शो जो आप देखते हैं वो रियो डे जेनेरियो में ही होता है, ड्रेस का प्रदर्शन जहाँ पे होता है। और दूसरा जो आपका सैंटोस है उसके बारे में जो खास चीज़ है वह यह है कि जो कॉफ़ी उत्पादन करता है, ठीक है, जो सैंटोस आपका है वहाँ पे कहवा पत्थर पाया जाता है, ठीक है। तो आप नोट डाउन कुछ इस तरह से कीजिए, कि कहवा पत्थर यहीं से एक्सपोर्ट होता है। कहाँ से? सैंटोस से। इस सैंटोस से कहवा पत्थर जो कॉफ़ी है जो यहीं से एक्सपोर्ट किया जाता है। चलिए तो आगे हम लोग देखते हैं कुछ और फैक्ट। अभी तो हम लोगों ने ब्राज़ील के बारे में देखा कुछ फैक्ट, अब आगे देखते हैं एक वेनेजुएला का फैक्ट है जो देख लेते हैं। चलिए वेनेजुएला आपका यहाँ पे है, नॉर्थ साइड में, उत्तरी तरफ है, ठीक है। तो इस वेनेजुएला के बारे में खास चीज़ यहाँ पे यह है, देखिए इसका राजधानी जो है पहले नोट डाउन कर लीजिए, कराकस। वेनेजुएला की राजधानी कहाँ हो गई? कराकस। उसके अलावे यहाँ पे देखिए दुनिया का सबसे बड़ा पेट्रोलियम का संचित भंडार है यहाँ पे, ठीक है। दुनिया का सबसे बड़ा पेट्रोलियम का संचित भंडार है इस वेनेजुएला में। वहाँ पे आपको एक झील दिख रहा होगा, माराकाइबो, ठीक है, माराकाइबो यहाँ पे दिख रहा होगा, माराकाइबो। देखिए आप अपने पास यदि एटलस रखिएगा तो वहाँ पे भी आपको दिखेगा, वहाँ पे आप हाईलाइटर से अपना हाईलाइट कर लीजिएगा कि ये हमारा जगह रहा, किस चीज़ के लिए फेमस है, इस चीज़ को भी वहाँ नोट डाउन कर सकते हैं, वहाँ से क्लियर हो जाएगा आपको। तो वेनेजुएला में जो माराकाइबो झील है वहाँ से आपको क्वेश्चन इस तरह का पूछा जाता है कि दुनिया का सबसे बड़ा पेट्रोलियम संचित भंडार कहाँ पे है, तो आप वेनेजुएला टिक करोगे। चलिए आगे हम लोग और फैक्ट देखते हैं। जो अगला आपका फैक्ट है उसे आप नोट डाउन भी करते चलिए। मैं बोल रहा हूँ कि दुनिया का सबसे ऊंचाई पर स्थित राजधानी कौन है? दुनिया का सबसे ऊंचाई पर स्थित राजधानी कौन है? तो उसका आंसर आपका हो जाएगा क्यूटो। और एक क्यूटो है कहाँ? तो आपका हो जाएगा इक्वाडोर में, ठीक है। इक्वाडोर की जो राजधानी है क्यूटो, वो दुनिया का सबसे ऊंचाई पर स्थित राजधानी है। तो आप इस चीज़ को नोट डाउन कर सकते हैं, ठीक है। ये आपका एक फैक्ट हुआ कि दुनिया की सबसे ऊंची राजधानी, ऊंची जगह पर स्थित राजधानी क्यूटो है, जो इक्वाडोर की राजधानी है। और इसके अलावा सबसे ऊंचाई पर ज्वाला यदि आपसे पूछे, सबसे ऊंचाई पर ज्वाला, तो उसे भी आप बोलोगे इक्वाडोर ही, E C U A D O R, ठीक है। तो ये चीज़ें हुई इक्वाडोर के बारे में फैक्ट कुछ। उसके अलावा और हम लोग आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट फैक्ट की ओर। इस हर एक चीज़ को आप नोट डाउन करते चलेंगे तो आपका एक बेहतर नोट्स तैयार होगा जो आपको हर एक एग्जाम में मदद करेगा।
चलिए, जो हमारा अगला फैक्ट है वह है पेरू और बोलीविया के सीमा पर स्थित एक झील है, उसके बारे में यहाँ पे आपको बताया जाएगा। तो हम लोग सबसे पहले देखेंगे कि आखिर पेरू कहाँ है और बोलीविया कहाँ है। तो बोलीविया तो आप देख रहे होंगे, यहाँ पे आपको दिख रहा होगा बोलीविया, और पेरू आपका यहाँ रहा। इन दोनों के बीच में एक झील है, उसके बारे में हम लोग अब चर्चा करेंगे। इस बोलीविया और पेरू के बीच में एक झील है जिसका नाम है टिटिकाना झील, जो आपको यहाँ दिख रहा होगा, ठीक है, टिटिकाना झील। तो इस चीज को आप नोट डाउन कर लीजिए, टिटिकाना झील, जिसमें नौका चलाई जाती है। इसके बारे में एक और फैक्ट है जिसमें नौका चलाई जाती है। चलिए, इसके अलावा और फैक्ट हम लोग एंडीज जो पर्वत यहाँ पे है उसके बारे में देखते हैं। तो एंडीज पर्वत आप लोगों को कुछ देर पहले ही बताया गया कि जो यह एंडीज पर्वत है वह इसके पश्चिमी भाग में कुछ इस तरह से स्थित है, पूरे के पूरे South America के पश्चिमी भाग में। तो उस एंडीज पर्वत का जो सबसे ऊंची चोटी है वो कहाँ पे है, इस चीज़ को आप देखिए। तो उस चोटी को हम लोग ढूंढने की प्रयास करते हैं, ढूंढने का प्रयास करते हैं, और वो जो चोटी है वो आपको दिखेगा कहाँ, चिली में। तो चलिए हम लोग सबसे पहले चिली में जाते हैं। देखिए आपको दिख भी रहा होगा इस चिली में यहाँ पे जो लिखा हुआ है Akuagana, highest point in the South America, यानी कि जो South America है उसमें हाईएस्ट पॉइंट है जिसका, जिसकी ऊंचाई छः हज़ार नौ सौ बासठ मीटर यहाँ पे दिखाया गया है। तो हम लोग यहाँ पे एक फैक्ट क्या जाने कि जो ये एंडीज पर्वत है, ठीक है, उस एंडीज पर्वत श्रृंखला का सबसे ऊंचा चोटी है, उसका नाम है एकुआगाना और उसकी ऊंचाई है छः हज़ार नौ सौ बासठ मीटर। तो इस चीज़ को आप नोट डाउन कर लेंगे। चलिए, तो इसके अलावा और भी फैक्ट जानते हैं। अब हम लोग जो रिवर है यहाँ का फेमस रिवर, उसके बारे में जानेंगे, अमेजन नदी के बारे में। तो अमेजन नदी आखिर निकलती कहाँ से है? तो अमेजन नदी आपका एंडीज पर्वत से ही निकलती है, ठीक है। अमेजन नदी जो है एंडीज पर्वत से निकलती है। तो आप लोग जैसा कि अभी तक जान गए, एंडीज पर्वत तो इस पूरे पश्चिमी भाग में फैला हुआ है, तो उसी पर्वत से आपका निकलता है अमेजन नदी। आप देख भी पा रहे होंगे यहाँ पे ये सभी भाग जो है एंडीज पर्वत से ही निकलकर इस यहाँ देखिए यहाँ पे अमेजन दिख रहा होगा आपको, और यहाँ से जाते जाते यहाँ से इसका जो भाग है वो जाकर सागर में मिल जाता है। तो यहाँ पे एक फैक्ट नोट कीजिए कि अमेजन नदी दुनिया की दूसरे सबसे लंबी नदी है। दुनिया की दूसरी सबसे लंबी नदी अमेजन नदी है। तो पहली की बात यदि की जाए यहाँ पे तो वो हो जाएगा नाइल रिवर, ठीक है, नील नदी। पहली लंबी नदी, सबसे ज़्यादा लंबी नदी हो जाएगी आपका नील नदी, उसके बाद दूसरी अमेजन। इसके अलावा एक और फैक्ट है अमेजन के बारे में कि यदि बात की जाए जल ग्रहण क्षेत्र की, जल ग्रहण क्षेत्र की बात की जाए, यदि आपसे क्वेश्चन कुछ इस तरह से पूछे कि कौन सी नदी जो सबसे अधिक जल ग्रहण करती है, यानी कि किस नदी का जल ग्रहण क्षेत्र सबसे अधिक है, तो वहां पे आपका आंसर हो जाएगा अमेजन नदी। यानी कि जल ग्रहण करने के क्षेत्र में अमेजन नदी का प्रथम स्थान है, लेकिन लंबाई की बात की जाए तो इसकी स्थान दूसरा हो जाएगा। इसके, इससे ज़्यादा लंबा नदी कौन है, तो नाइल रिवर, ठीक है। इस फैक्ट को आप नोट डाउन कर लिए होंगे। अब बात रही जल ग्रहण क्षेत्र जो है उसको समझना, तो देखिए यहाँ पे बिल्कुल आप समझ सकते हैं। आपको एक एग्जाम्पल दिया जा रहा है कुछ इस तरह का। ये आपका अमेजन नदी हो गया, ठीक है। इस अमेजन नदी को इसकी पानी, इसके पानी को बढ़ाने के लिए देखिए यहाँ पे, यहाँ, यहाँ सभी रिवर लेक्स सब जुड़े हुए हैं। तो ये जो क्षेत्र होता है वही जल ग्रहण क्षेत्र कहलाता है। तो इस जल ग्रहण क्षेत्र के मामले में अमेजन नदी सबसे ज़्यादा बड़ी नदी है, लेकिन लंबाई में है जो दूसरे स्थान पे आ जाएगा। तो इस चीज़ को आप बिल्कुल समझ लिए होंगे। अब अगला फैक्ट है कि इस अमेजन जो नदी है उस पे कौन सा जो मुख्य बंदरगाह है। तो इस अमेजन नदी पे आप एक जगह देख पा रहे होंगे, यहाँ पे मैं जूम आउट करके आपको दिखाता हूँ, मन्नौस, ठीक है। ये जो मन्नौस बंदरगाह है इस अमेजन नदी का मुख्य बंदरगाह है। तो इसे भी आप नोट डाउन कर लीजिए। यदि आपसे पूछा जाए कि मन्नौस बंदरगाह कहाँ पे है, तो सबसे पहला चीज़ तो आप बताओगे कि South America में है। उसके अलावा बोलोगे अमेजन नदी के तट पे है मन्नौस बंदरगाह। तो इस चीज़ को भी आप यहाँ से समझ सकते हैं। चलिए तो बढ़ते हैं हम आगे की फैक्ट की तरफ।
चलिए, तो ये फिगर जो आप देख रहे होंगे आप अपने स्क्रीन पे, वो आपका है अमेजन जो फॉरेस्ट है उसका एरियल व्यू, ठीक है। एक एरियल व्यू मैं आप लोगों को दिखा रहा हूँ और फिर ये अमेजन रिवर आपका कुछ इस तरह से यहाँ से गुजर रहा है। इसके बारे में जो भी फैक्ट है वो यहाँ पे क्लियर कर लेते हैं हम लोग, ठीक है। जो भी फैक्ट यहाँ पे है उसको हम लोग क्लियर करने का प्रयास करेंगे। चलिए, तो देखिए सबसे पहले आप नोट डाउन कीजिए कि अमेजन घाटी में दुनिया का सबसे सघन वन पाए जाते हैं। इस चीज़ को आप नोट डाउन कीजिए कि जो अमेजन घाटी है, ठीक है, उसमें दुनिया का सबसे सघन घन पाए जाते हैं। उसके अलावे जो दूसरा फैक्ट है वो नोट डाउन कीजिए कि यहाँ पे रबड़ के वृक्ष की ही उत्पत्ति हुई है, ठीक है, यहीं पे रबड़ के वृक्ष की उत्पत्ति हुई है। कौन से वन में? तो अमेजन वन में, ठीक है। अगला फैक्ट आपका है इस अमेजन फॉरेस्ट के बारे में, मोहगनी के वृक्ष, ठीक है, मोहगनी के वृक्ष इस अमेजन फॉरेस्ट में बहुत ज़्यादा मात्रा में पाए जाते हैं। इस चीज़ों को नोट कीजिए जो मैं बोल रहा हूँ। मोहगनी के वृक्ष इस अमेजन फॉरेस्ट में बहुत ज़्यादा पाए जाते हैं। इस चीज़ को आप नोट डाउन कर लिए होंगे। इसके अलावा ऐसा माना जाता है कि यह इतना सघन है कि जो आपका सूर्य का प्रकाश है वो भूमि पे लगभग ना के बराबर पड़ता है इस वन में, ठीक है। तो वहाँ के जो भी छोटे-छोटे जो आपके लता होते हैं, ठीक है, वो पेड़ के सहारे होकर ऊपर चले जाते हैं ताकि वह सूर्य की रोशनी को पा सके, ठीक है। इस चीज़ को भी आप जान लिए यहाँ पे। अब बढ़ते हैं अपने टॉपिक की ओर। चलिए, तो हमारा अगला फैक्ट जो है वह इस एंडीज पर्वत श्रेणी के बारे में ही फैक्ट है। चलिए, तो आप नोट डाउन कीजिए कि इस एंडीज पर्वत श्रेणी में मरुस्थलीय, मरुस्थलीय, ठीक है, मरुस्थलीय जलवायु पाई जाती है। इस एंडीज पर्वत श्रेणी में कैसी जलवायु पाई जाती है? मरुस्थलीय जलवायु पाई जाती है। उसके बाद अगला फैक्ट नोट कीजिए एक जगह है, ठीक है, अरिका। तो इसके बारे में एक फैक्ट है जो आपको नोट डाउन करना है कि अरिका दुनिया का सबसे शुष्क मरुस्थल है। अरिका दुनिया का सबसे शुष्क मरुस्थल है। इस चीज को आप अपने कॉपी में नोट डाउन करेंगे। और इसका जो लोकेशन है वो है कहाँ, तो यह उत्तरी चिली में पाया जाता है, उत्तरी चिली, ठीक है। अरिका आपका जो है उत्तरी चिली में मिलेगा। तो चिली तो आपका ये वाला देश हुआ, तो यहीं आपको मिलेगा अरिका। चलिए बढ़ते हैं अपने अगले फैक्ट की ओर, जो है आटाकामा डेजर्ट, जो आपको यहाँ पे दिख भी रहा होगा, यहाँ पे आटाकामा डेजर्ट, वो भी आपको चिली में ही मिलेगा। तो आप नोट डाउन कीजिए कि आटाकामा डेजर्ट, आटाकामा मरुस्थल चिली में मौजूद है। चलिए ये सभी चीज़ तो आप नोट डाउन कर लिए होंगे। अब इसके अलावा और भी कुछ भी फैक्ट है, थोड़े थोड़े छोटे छोटे फैक्ट है, उस चीज़ को आप समझ लीजिए कि कहाँ पे किस तरह की जलवायु पाई जाती है। तो चलिए एक फिगर बनाकर मैं आप लोगों को थोड़ा सा यहाँ पे बताने का प्रयास करूँगा। जैसे, जैसे देखिए यहाँ पे हमारा हुआ ज़ीरो डिग्री, यहाँ पे हुआ दस डिग्री नॉर्थ, दस डिग्री साउथ, ठीक है। तो ये जो रीजन है यहाँ पे तो बहुत ज़्यादा गर्मी भी होती है, गर्मी भी पड़ती है और उसके साथ बहुत ज़्यादा बारिश भी होती है, ठीक है। तो इस क्षेत्र में जो, इस क्षेत्र को क्या बोलते हैं, उष्णकटिबंधीय। ये वाला क्षेत्र आपका जो है वो हो जाएगा उष्णकटिबंधीय, इतना दूर का क्षेत्र। उसके अलावा जो बाकी क्षेत्र है, इसके ऊपर के क्षेत्र, वो आपका हो जाएगा, इस तरफ के जो क्षेत्र है वो हो जाएंगे शीतोष्ण कटिबंध, ठीक है, शीतोष्ण कटिबंध। ये छोटे फैक्ट थे जो आपको जानने लायक था। चलिए, तो इसी तरह हम लोगों ने इस पूरे South America को लगभग कवर किया। बाकी फैक्ट कुछ रह जाते हैं तो उसको आप कमेंट में बिल्कुल कमेंट करके पूछ सकते हैं या फिर गूगल भी कर सकते हैं, ठीक है। तो ये आपको एक तरीका दिया जा रहा था कि किस तरह से आप मैप्स को पढ़ें और उसके साथ अपने इस geography को बेहतर बनाएं। तो चलिए इसी के साथ हम अपने इस वीडियो को एंड करते हैं और at the end of video मैं यही बोलूँगा कि यदि आपको इस वीडियो से कुछ फ़ायदा होता है तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और शेयर करना नहीं भूलें। चलिए फिर से मिलते हैं एक नए वीडियो में, जहाँ पे हम लोग अपने अगले भाग को डिस्कस करेंगे, जहाँ पे africa की बात हम लोग करेंगे, उसके बाद ऑस्ट्रेलिया की बात करेंगे। ठीक है, जय हिंद, फिर मिलते हैं।